उधर भारतीय सेना ने LoC पर मंडरा रहे पाकिस्तानी सेना के एक चीनी quadcopter को मार गिराया, जिसके बाद से LoC पर फिर से तनाव बढ़ गया है।
जिस पाकिस्तानी quadcopter को भारतीय जवानों ने गिराया वो पाकिस्तानी सेना के स्पेशल सर्विस ग्रुप SSG का बताया जा रहा है। पाकिस्तानी quadcopter LoC पर 70 मीटर भारत की तरफ गिरा। इस quadcopter को चीनी कंपनी DJI ने बनाया था। Quadcopter का मॉडल मैविक 2 प्रो बताया जा रहा है। जिस वक्त quadcopter को भारतीय जवानों ने गिराया वो नियंत्रण रेखा के पास मंडरा रहा था। खबर है कि Pakistan की ओर से अनमैन्ड एरियल व्हीकल्स का इस्तेमाल सर्विलांस और आतंकियों को हथियार पहुंचाने के लिए हो रहा है। इससे पहले LoC पर भारतीय सेना क्वाडकॉप्टर्स के इस्तेमाल को लेकर काफी अलर्ट थी।
और वही अफगानिस्तान से बड़ी खबर, जहां अफगानिस्तान की राजधानी काबुल में एक ट्रेनिंग सेंटर पर बड़ा हमला हुआ और इसमें 18 लोगों की मौत हो गई है। हमले की जिम्मेदारी अभी तक किसी ने नहीं ली।
अफगानिस्तान में गृह मंत्रालय ने बताया कि यह धमाका पश्चिमी काबुल के शिया बहुल इलाके में एक शिक्षण केंद्र के बाहर हुआ। आत्मघाती विस्फोट में 18 लोगों की मौत हुई है। विस्फोट में 50 से ज्यादा लोग घायल हो गए हैं। कुछ स्कूली बच्चे भी घायल हुए हैं। जानकारी के मुताबिक पहले हमलावर शिक्षण केंद्र में घुसने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सुरक्षा गार्ड ने रोक दिया। पिछले कुछ दिनों में अफगानिस्तान में तालिबान और अफगान सुरक्षा बलों के बीच हिंसा की घटनाएं तेजी से बढ़ी है। फिलहाल इस हमले की जांच की जा रही है, जबकि स्थानीय पुलिस का दावा है कि यह बम तालिबान ने लगाए थे।
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।